हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे channel ARnewsNtech में। जैसा कि उत्तर प्रदेश शासन की मंशा के अनुसार जो बेसिक डिपार्टमेंट हमारा है उसमें सभी शिक्षकों को लगभग 10 अभिभावकों के मोबाइल में Diksha App Registration करने को बोला गया है, जिससे जो हमारे बच्चे हैं, स्कूल जो हमारे विद्यालय बंद चल रहे हैं, उनकी वजह से उनकी जो पढ़ाई है उनका लॉस हो रहा है, जिसकी वजह से उनसे कुछ मदद मिल सके। तो आज हम वही बताने वाले हैं कि आप उन अभिभावकों के मोबाइल में दीक्षा app का सफलतापूर्वक registration किस तरह से करेंगे। चलिए बहुत ही आसान वे में आपको बताने वाले हैं। वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखिएगा, स्किप ना करें। अगर कोई भी समस्या आती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो आइए बिना किसी देर के शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको जाना है अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर इस तरह से ओपन होगा। आपको यहाँ पर सर्च बार में टाइप करना है दीक्षा। इस तरह से दीक्षा टाइप करेंगे तो सबसे पहले लिख के आ जाएगा यहीं पर आपका दीक्षा प्लेटफॉर्म स्कूल एजुकेशन। इस पर क्लिक करना है और आपको यहाँ मिलेगा इंस्टॉल, और आपको क्या करना है, इंस्टॉल पर क्लिक करके अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। हमने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है इसलिए यहाँ पर ओपन दिखा रहा है। तो चलिए इंस्टॉल हो जाने के बाद आप अपने मोबाइल में दीक्षा app को ओपन करेंगे। इस तरह से आपके सामने खुलकर आ जाएगा welcome to Diksha, choose your preferred language. जो आपको लैंग्वेज चूज करनी है आप सिलेक्ट कर लीजिए। जिनको हिंदी समझ आती है आप हिंदी कर लीजिए, जिसको इंग्लिश सेलेक्ट करना है इंग्लिश सिलेक्ट कर सकता है। तो चलिए हम इंग्लिश सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद कंटिन्यू। अब देखिए यहाँ पर टीचर आ रहा है, स्टूडेंट एंड अदर आ रहा है। अब देखिए जो गार्जियन है अपने बच्चों को पढ़ाएंगे तो यहाँ पर एज अ स्टूडेंट क्लिक करेंगे। चलिए स्टूडेंट सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद इस तरह से आपका नीचे आएगा सिलेक्ट बोर्ड। आपको बोर्ड सेलेक्ट करना है, आप किस स्टेट से हैं, कौन सा बोर्ड है आपका, मीन्स किस राज्य से हैं। मेरा उत्तर प्रदेश है तो उत्तर प्रदेश सेलेक्ट कर लिया। देन सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब आपको मीडियम सेलेक्ट करना है, किस मीडियम से हैं, इसमें दी गए हैं English medium, Hindi medium, Urdu, जो भी आपका मीडियम है उस पर सिलेक्ट कर लेंगे, देन सबमिट। अब आपको क्लास सेलेक्ट करना है कि आपका बच्चा किस क्लास में है। जैसे हमने मान लिया फिफ्थ क्लास में, यहाँ देखिए वन से लेकर ट्वेल्थ तक दिया गया, अदर्स जो ट्वेल्थ से ऊपर हैं वो भी क्लास हो सकते हैं। तो मेरा बच्चा मान लीजिए फाइव में है तो इस पर क्लिक करेंगे, देन सबमिट। अब आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। इस तरह से आ जाएगा प्रोफाइल अपडेटेड सक्सेसफुली, ठीक है। इस तरह से पॉपअप आएगा, यहाँ आपको कट कर देना है, इसे हटा देना है। अब देखिए नीचे आपको आना है, कॉर्नर में सबसे नीचे लिखा हुआ है प्रोफाइल, आपको प्रोफाइल पर क्लिक करना है। सबसे पहली बात देखिए यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है गेस्ट वन और स्टूडेंट, ठीक है। और जो भी आपने स्टेट सेलेक्ट किया था, मीडियम सेलेक्ट किया था, क्लास है और जो भी आपका स्टेट है और जो आपका डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर आ जाएगा। अब सबसे बड़ी बात देखिए, आप रजिस्टर कैसे कराएंगे। जो गार्जियन है उनके मोबाइल में उनके बच्चों को पढ़ने के लिए इस एप्लीकेशन का registration करें, कैसे करेंगे। यहाँ पर जब आप स्टूडेंट सेलेक्ट करेंगे तो आपका registration का कोई भी ऑप्शन नहीं आएगा। यहाँ पर जो नीचे आता था लॉगिन, वो ऑप्शन नहीं मिलेगा। अब मान लीजिए जो गार्जियन है वो टीचर तो है नहीं, तो आपको क्या करना है चलिए बताते हैं। तो आप क्या करेंगे, आपको जाना है यहाँ पर चेंज रोल, यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए अब लिख के आ गया है स्टूडेंट, टीचर, अदर। अब मान लीजिए जिसके जो गार्जियन टीचर मान लीजिए मोस्टली नहीं होंगे, अगर हैं तो आप टीचर के थ्रू लॉगिन करा दीजिए, registration करा दीजिए, नहीं तो आप अदर पर सिलेक्ट करेंगे। कहाँ पर करेंगे, कौन सा ऑप्शन चूज करेंगे, अदर। फिर हम अदर सिलेक्ट कर लिए हैं। यहाँ पर गेस्ट नेम में आप डाल देंगे, अपना नाम डाल दीजिए या बच्चे के नाम भी डाल सकते हैं। मान लीजिए हमने नाम डाल दिया दीपक, ये नाम डाल दिया। यहाँ पर बोर्ड सेलेक्ट कर लीजिए, पहले की जैसे जो भी आपका स्टेट है इस तरह से। मीडियम सेलेक्ट कर लीजिए, हिंदी मीडियम। क्लास सेलेक्ट कर लीजिए जिस क्लास का है। इन सब्जेक्ट, आप चाहें तो सब्जेक्ट भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे इंग्लिश, ईवीएस, हिंदी, मैथमेटिक्स, ये वगैरह वगैरह। ओके, अब सबमिट कर दिया, अब सेव कर देंगे। अब जैसे सेव करेंगे, अब देखिए नीचे यहाँ पर आपका लॉगिन ऑप्शन आने लगा है। कब? जब आपने यहाँ पर अदर सेलेक्ट किया है, जो रोल है अदर में किया है, टीचर कर सकते हैं या फिर अदर सेलेक्ट कर सकते हैं। स्टूडेंट करेंगे तो आपका ये जो लॉगिन वाला ऑप्शन है नहीं आएगा।
अब हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे Diksha App Registration के लिए। लॉगिन पर क्लिक कर दिया, इस तरह से प्रोसेसिंग होगी। आगे अभी आपका ओपन हो रहा है, चलिए ओपन हो गया। अब देखिए क्या कह रहा है, यहाँ पर लिखा हुआ है लॉगिन। अब देखिए फर्स्ट टाइम है आपका, आपके पास रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है नहीं इस पर जो दीक्षा ऐप पे अकाउंट बनाओ, और पासवर्ड भी नहीं है। तब आप क्या करेंगे, आप न्यू हैं क्योंकि आपके पास दीक्षा ऐप का अकाउंट नहीं है, ऑलरेडी यहाँ लिखा हुआ है don't have an account register here. तो आपको कहाँ पर क्लिक करना है, रजिस्टर हेयर पर क्लिक करना है, मीन्स आपको यहाँ क्लिक करना है। चलिए यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। रजिस्टर हेयर पर क्लिक करते ही आपके सामने इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ आपको क्रॉस पर क्लिक करके इसे हटा देना है। अब देखिए इस तरह से ये फॉर्मेट आ जाएगा, इसको आपको फिल करना है। सबसे पहले क्या है, सिलेक्ट ईयर ऑफ बर्थ। आपको अपने बच्चे की जो जन्म तिथि है उसका वर्ष डालना है, उसका साल डालना है। यहाँ पर आपको उसका नाम डालना है, ठीक है। चलिए सिलेक्ट, जैसे मान लीजिए हमने 2010 सिलेक्ट कर ली, ठीक है। अब क्या करना है आपको, इस तरह से आपको यहाँ पर बच्चे का नेम डाल देना है। अगर आप मोबाइल नंबर से रजिस्टर करना चाह रहे हैं तो मोबाइल नंबर से कर सकते हैं, ईमेल एड्रेस से भी रजिस्टर कर सकते हैं। आपका मोबाइल नंबर आपका वर्किंग में होना चाहिए जिस पे आपका ओटीपी भेजा जाएगा, और ईमेल आपका एड्रेस अगर वर्किंग में भी होना चाहिए वो भी, उस पर भी ओटीपी आएगा तभी वेरीफाई होगा। उसके बाद आपको यहाँ अपना पासवर्ड क्रिएट करना है। अब देखिए पासवर्ड किस तरह से क्रिएट करेंगे। पासवर्ड कम से कम आठ करेक्टर का होना चाहिए, ठीक है, कम से कम आठ, उससे ज़्यादा भी हो सकता है, कोई बात नहीं, आठ से कम का नहीं होना चाहिए। और जैसे एक बड़ा लेटर होना चाहिए अपर केस, मान लीजिए दो छोटे कर दिए, ठीक है। और कोई एक स्पेशल करेक्टर होना चाहिए, जैसे एट द रेट है, हैश टैग है, इस तरह से। और कोई न्यूमेरिकल जैसे वन टू थ्री कुछ भी डाल सकते हैं। इस तरह का पासवर्ड आपका बनना है, ठीक है। यही पासवर्ड दोबारा आप यहाँ पर री इंटर कर देंगे, दोबारा भर देंगे। तो मान लीजिए हमने वही अब नाम डाल दिया बच्चे का दीपक, ये इस तरह से, ठीक है। हम मान लीजिए अपने मोबाइल नंबर से रजिस्टर कर रहे हैं तो मोबाइल नंबर को सिलेक्ट रहने देंगे। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेंगे और यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल देंगे। पासवर्ड कैसा पड़ेगा वो हमने आपको बता दिया है, वही पासवर्ड दोबारा से आप यहाँ डालेंगे, ठीक है, और इस पर टिक कर देंगे। और जैसे ही टिक करेंगे ये जो है नीचे वाला ये रजिस्टर लिख के आ रहा है, यहाँ पर ये ब्लू हो जाएगा, ठीक है। ब्लू हो जाने के बाद आपको रजिस्टर पर क्लिक कर देना है और ये प्रोसेस आगे बढ़ जाएगी। प्रोसेस आगे बढ़ जाने के बाद अगर आप डायरेक्टली इसमें आपकी आईडी शो होने लगती है तो अच्छी बात है, अगर रजिस्टर होने के बाद नहीं शो होती है। एक चीज़ और आपको बता दें, आपका जो मोबाइल नंबर आप डालेंगे उस पर एक ओ टी पी भी मिलेगा। ओ टी पी को क्या करना है, आपको फिल करना है, ठीक है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा जी, ठीक है। अगर रजिस्टर हो जाने के बाद आपकी आईडी डायरेक्ट लॉगिन इसमें रहती है तो अच्छी बात है, अगर नहीं रहती है तो घबराने की बात नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तब फिर से आप अपना दीक्षा ऐप ओपन करेंगे, यहाँ पर नीचे प्रोफाइल पर दोबारा से क्लिक करेंगे, ठीक है। तो अगर आपको यहाँ पर अपना सब कुछ शो हो रहा है, ऑलरेडी लॉगिन हुआ शो हो रहा है तो अच्छी बात है, अगर नहीं शो हो रहा है तो आपको क्या करना है, फिर से इस लॉगिन पर क्लिक कर लेना है, क्योंकि अब आपका अकाउंट ऑलरेडी बन चुका है। इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब आपने registration कर चुके हैं आप, तो आप वही मोबाइल नंबर डालेंगे जिससे आपने registration किया है और जो आपने पासवर्ड बनाया था वो यहाँ पर आप भर देंगे। चलिए हम अपना registration नंबर, जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर था वो डालेंगे और अपना पासवर्ड भरते हैं। दिखाते हैं आपको किस तरह से ओपन होगा। इस तरह से आपकी प्रोसेस होगी। आपका मोबाइल नंबर और पासवर्ड डालने के बाद, ठीक है, थोड़ा टाइम लग रहा है इस तरह से। अब देखिए आपका सक्सेसफुली यहाँ पर आपका जो भी नाम है लिख के आ जाएगा। यहाँ पर जो भी आपकी आईडी है, जो दीक्षा आईडी है, वो आपकी शो होने लगेगी ये इस तरह से, ठीक है। और यहाँ आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट होगा या स्टेट होगा वो शो हो जाएगा। इस तरह से आप अपना दीक्षा app registration करा सकते हैं और बच्चों को पढ़ा सकते हैं। अब देखिए नीचे आ रहे हैं लाइब्रेरी, कोर्सेज, डाउनलोड, प्रोफाइल। अब जिन गार्जियन को, जो हमारे अभिभावक हैं, उनको इंग्लिश नहीं समझ आती है, वो चाहे तो हिंदी भी कर सकते हैं लैंग्वेज। इन थ्री डॉट्स पे जाएंगे, ऊपर ये जो दिख रहे हैं इन थ्री डॉट्स पे आपको जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको मिलेगा लैंग्वेज, इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आप हिंदी लैंग्वेज भी सिलेक्ट कर सकते हैं इस तरह से। आप देखिए सारी चीज़ें हिंदी में आ गई हैं। डाउनलोड, प्रोफाइल, कोर्स, पुस्तक संग्रह, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे ऊपर देखिए क्लास भी शो हो रहे हैं। यहाँ जिस क्लास में आपका बच्चा है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं फिर से, और जो आपके मीडियम है वो भी शो हो रहे हैं, हिंदी मीडियम है। इस तरह से देखिए क्लास फर्स्ट की ये आ रही है, कलरव, ठीक, ईवीएस की आ रही है। इस तरह से इसमें सारी बुक्स हैं सभी क्लासेस की। मान लीजिए हमने क्लास फाइव सेलेक्ट किया, अब देखिए अपलोड हो गया है। यहाँ पे क्लास फाइव की गिनतारा आ रही है, संस्कृत आ रही है, साइंस आ रही है, इस तरह से। और अधिक पुस्तकें और कंटेंट देखें, इस पर क्लिक करेंगे और अधिक मिल जाएगा, ठीक है। इस तरह से ये भी जो आपकी क्लास फाइव की हैं, जो भी चल रही हैं वो आप इसमें से देख लेंगे, ठीक है। प्रोफाइल आपकी वही रहेगी जो आपकी बन चुकी है। इस तरह से जो हमारे शिक्षक साथी हैं वो शासन के निर्देशानुसार सभी अभिभावकों को लगभग दस अभिभावकों को पर शिक्षक दस अभिभावकों का दिया गया टारगेट, उनके मोबाइल में ये दीक्षा ऐप का रजिस्ट्रेशन सरलतापूर्वक कराना है, जिससे उनके बच्चों को पढ़ने में मदद मिल सके, कुछ सीखने में मदद मिल सके। और सबसे बड़ी बात, जो हमारे अभिभावक हैं वो इस चीज़ में सहयोग करें, बच्चों को पढ़ाने में मदद करें। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.